Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। Noorain एक मिशन पर है, cycle सीखने का मिशन, ताकि वो अपने सबसे पक्के दोस्त Wasim से cycle रेस में जीत सके। पर Noorain का Mission Cycle कुछ उलझता हुआ सा नजर आ रहा है, क्योंकि उनके शहर में curfew लग गया है। तो फिर Noorain cycle चलाना सीख पाती है कि नहीं? सुनते हैं इस कहानी में Mission Cycle. Original story Mission Cycle by Pratham Books. कहानी लिखी है Rohini Mohan, चित्रांकन Jayesh Sivan, हिंदी में अनुवाद Pooja Bahanwal, कहानी का वाचन Asawari Doshi. क्या सुबह हो गई? अम्मी और अब्बू ने मुझे उठाया क्यों नहीं? क्या वो भूल गए कि मुझे स्कूल जाना है? कहीं वो मुझे ही तो नहीं भूल गए? कहाँ है सब लोग? सभी इतने संजीदा क्यों नजर आ रहे हैं? अम्मी, अब्बू, दादू, नानी, सबके सब। Noorain, तुम अपने आप उठ गई, अम्मी ने कहा। मैं अम्मी के करीब चली गई। अम्मी, आज क्या इतवार है? मैंने पूछा। मेरी अम्मी स्कूल में टीचर है, वो बच्चों को विज्ञान पढ़ाती है और हम ज़्यादातर साथ में चलकर स्कूल जाते हैं। नहीं नूरी, आज स्कूल की छुट्टी कर दी गई है, उन्होंने कहा। ओह, मैंने निराश होने का नाटक करते हुए कहा, पर असल में तो मेरे मन में लड्डू फूट रहे थे। मुझे लगता है कि अब मुझे Wasim के घर जाना चाहिए खेलने के लिए। Wasim और मैं दोनों ही दूसरी जमात में पढ़ते हैं, पर हमारी कक्षाएं अलग-अलग है। हम बचपन से ही एक दूसरे के पड़ोसी हैं। हमने बहुत सारी छुट्टियां एक साथ गुजारी है, खेलते हुए, सेब के पेड़ों से लटकते हुए और गुलाब की क्यारियों से चिल्लाते हुए। हम तब तक खेलते थे जब तक हमारे घर वाले हम पर चिल्ला ना पड़े। और एक कमाल की बात बताऊं, हमने साथ में चौदह खेलों का आविष्कार भी किया है। वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त और प्रतिद्वंद्वी है। अब्बू ने मुझे दूध और उसमें डुबोकर खाने के लिए चोची वोर का एक टुकड़ा दिया। ये कश्मीरी रोटी Wasim के परिवार की बेकरी से आई है और इसमें खसखस का लजीज स्वाद है। मुझे ये बहुत पसंद है। नूरी, Wasim के यहाँ जाने का कोई फायदा नहीं, अब्बू ने कहा। वो अपनी अम्मी के साथ थोड़े दिनों के लिए जम्मू गया है।
टीवी पे न्यूज़ आ रहे हैं। Protest in Kashmir. Security forces have been deployed to bring the situation in control. Chaos remains for the next few. ऐसे कुछ। आज का समाचार बहुत डरावना लग रहा है। नानी ने टीवी की आवाज़ बढ़ाई। अम्मी, अब्बू, दादू और नानी आपस में बिना किसी शब्द के बहुत कुछ कह रहे हैं, जिन्हें मैं शायद ही कभी समझ पाऊं। बात करते हुए अम्मी की त्योरियां यूं चढ़ी हुई है मानो दो बड़े प्रश्न चिन्ह। अब्बू अपना सिर हिलाते हुए होठ सिकोड़ते हैं। दादू कुछ अक्षरों को धीरे धीरे बुदबुदाते हैं। कर्फ्यू। वे सभी बहुत चिंतित नजर आ रहे हैं। पर Wasim जम्मू क्यों गया है? कुछ दिन पहले स्कूल से वापस आते हुए Wasim ने कहा था कि हम दोनों को cycle चलाना आना चाहिए। चलो एक महीने में सीखते हैं, फिर हम स्कूल जाते हुए मुकाबला करेंगे, ठीक है? ओ, हो सकता है Wasim जम्मू अपने चचेरे भाई रफीक से cycle चलाना सीखने गया हो। अब मैं cycle चलाना कैसे सीखूं? तभी अब्बू ने कहा कि आज वो दफ्तर नहीं जाएंगे। अब्बू ने कहा, आज सीआरपीएफ के जवानों की संख्या सड़क पर और भी अधिक है, इसलिए मेरे संपादक ने कहा है कि मैं घर से काम कर सकता हूँ। अब्बू घर पर? फिर तो मुझे एक सेकंड का भी समय नहीं गंवाना चाहिए। अब्बू, क्या आप मुझे ये नई cycle चलाना सिखाएंगे? सिखाइए ना अब्बू, सिखाइए ना। अब्बू ने मेरी तरफ देखा और कहा, ज़रूर नूरी, पर पहले जल्दी से अपना नाश्ता ख़त्म करो। मैं जल्दी से नाश्ता ख़त्म करने में लग गई। ओ महान दूध और चोची वोर, अपना कमाल दिखा दो, मुझे शक्तिशाली बना दो, cycle अभियान के लिए मुझे बहुत ताकतवर बना दो। Mission Cycle, पहला दिन। ये cycle अब्बू अम्मी की तरफ से मेरा ईद का तोहफा है। मैं इसे तब तक साफ करती रहती हूँ जब तक ये चमकने ना लगे। ट्रिंग ट्रिंग। मुझे इसकी घंटी की तेज आवाज़ पसंद है। अब्बू, नानी कहती है, नूरी क्यों चिल्ला रही हो? अब्बू जरा देर के लिए बाहर निकले हैं, बाहर का हालचाल जानने। पर अब्बू ने मुझे cycle सिखाने का वादा किया था। नानी बगीचे के औजार नीचे रखती है। मैं तुम्हें सिखा सकती हूँ, वो कहती है। पर नानी, आपको cycle चलाना आता भी है? नूरी मेरी बच्ची, मैं अपने पूरे स्कूल में सबसे तेज cycle चलाती थी। चलो अब अपने पाँव पेडल पर रखो, बिल्कुल सीधे दीवार की तरफ देखो और पेडल मारना शुरू करो।
मैं अपने सामने दीवार की तरफ ध्यान से देखती हूँ, पेड़ पर लगे इकलौते आड़ू पर ध्यान केंद्रित करते हुए। ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से। नानी कहाँ है? जैसे ही मैं नानी को देखने के लिए पीछे मुड़ती हूँ, धड़ाम! मुझे तो वो दीवार बिल्कुल नजर ही नहीं आई। नानी भागते हुए आती है। नूरी, तुम्हें चोट तो नहीं आई? मैंने देखा चोट तो नहीं थी, पर फिर भी मुझे जोर से रोना आ रहा था। cycle चलाना कितना मुश्किल काम है नानी। बेकार की बातें मत करो, नानी मेरे माथे को चूमते हुए कहती है। cycle चलाने का पहला सबक ये है कि आपकी नजरें हमेशा सामने होनी चाहिए। दूसरा सबक, गिरने से कभी मत डरो। cycle चलाते हुए गिरना बहुत आम बात है, गिरकर ही हम सीखते हैं। मैं अपनी cycle पर वापस बैठ जाती हूँ। दूसरा दिन, अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ो। तीसरा दिन, cycle चलाने के अभ्यास के बाद नानी और मैं सेब तोड़ते हैं। मैं चुपके से बाहर सड़क पर एक नजर मारती हूँ। सड़कें सुनसान है, परिंदा भी पर नहीं मार रहा। जब तुम्हारी अम्मी तुम्हारी उम्र की थी, हम लोगों को इसी तरह घर के अंदर रहना पड़ता था, नानी बोली। पता चला कि उन्होंने अम्मी और मौसी को भी cycle चलाना सिखाया है। वो लोग भी हमेशा गिरते रहते थे और भागकर नानी के पास आ जाते थे। तुम बहुत बहादुर हो मेरी प्यारी नूरी, तुम एक दिन बहुत अच्छी cycle चलाओगी। Wasim से भी अच्छी? मैंने पूछा। सबसे अच्छी। चौथा दिन, नानी, ओहो, नानी छत पर सर्दियों के लिए सब्जियां सुखा रही है। अब cycle चलाने में मेरी कौन मदद करेगा? मैं सिखाऊं? अखबार पर नजरें गड़ाए हुए दादू ने पूछा। दादू का इस वक्त घर पर होना काफी अजीब था, पर साथ ही साथ बहुत मजेदार बात भी थी। दादू, आप अपने दोस्तों के साथ सैर पर नहीं गए? नहीं जा सकता, curfew लगा है ना। बेहतर होगा कि मैं अपनी पोती के पीछे भागकर ही थोड़ी कसरत कर लूं। मैं अपने आप को आड़ू देखने के लिए दोबारा तैयार करती हूँ और पूरी कोशिश करती हूँ कि गिरने पर ध्यान बिल्कुल ना दूं, पर फिर दादू मुझे एक खतरनाक सुझाव देते हैं। वो पिछले पहिए के साथ जुड़े ट्रेनर पहियों को निकालना चाहते हैं। ढन।
क्या मैं सचमुच महज दो पहियों पर cycle चला सकती हूँ? ये तो बिल्कुल सर्कस के जैसा होगा। जब मैंने ये बात दादू से कही तो वो ठहाके लगाकर हंसने लगे। सड़क पर हर कोई ऐसा ही करता है नूरी, उन्होंने कहा। तुम्हें बस अभ्यास करना है। कुछ औजारों का इस्तेमाल करके मैंने और दादू ने वो छोटे पहिए निकाल दिए। पांचवा दिन, आहा! छठा दिन, हमारा अभी भी बाहर जाना मना है। क्या ये दरवाज़ा ऊंचा होता जा रहा है क्या? मैं अम्मी से पूछती हूँ। सातवां दिन, मैं घर पर ऊब गई हूँ, मैं स्कूल जाना चाहती हूँ। दरवाज़ा खोलो, खोलो दरवाज़ा। काश मैं तुम्हें बाहर ले जा पाती, अम्मी बोली। काश तुम्हें ये सब ना देखना पड़ता। आठवां दिन, दादू ये curfew क्या होता है? मैंने पूछा। दादू परेशान हो जाते हैं। जब सरकार हमसे कहती है कि हमें बाहर नहीं जाना चाहिए क्योंकि बाहर जाना सुरक्षित नहीं है, उन्होंने कहा। मुझे अपने दोस्तों की याद आ रही है, मुझे अपने शिक्षकों की भी याद आ रही है। काश मैं बाहर जा पाती। अ, हमें और कितने दिन घर पर रहना पड़ेगा? मैंने पूछा। मुझे नहीं पता नूरी। हम्म, दादू ने आह भरते हुए कहा। बड़े लोगों को ये कहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मुझे नहीं पता, लगता है मामला बड़ा गंभीर है। मुझे दादू को इतना उदास देखना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं खड़ी हो जाती हूँ। ठीक है, बहुत हो गया आराम, चलो मुझे Wasim को रेस में हराना है। दसवां दिन, अब अम्मी की बारी है। वो मुझे सही तरीके से ब्रेक लगाना सिखाएंगी। हम सारी दोपहरी खूब अभ्यास करते हैं। जब चाय के समय दादू और नानी बाहर आते हैं, मैं अपना कौशल दिखाने के लिए तैयार हो जाती हूँ। तभी हमें जोर से एक आवाज़ सुनाई देती है, काबूम काबूम। लोग चिल्ला रहे हैं, हम क्या चाहते? अगला शब्द मैं जानती हूँ, आज़ादी। मेरी आंखों में जलन हो रही है। अम्मी मुझे अपनी गोद में उठाती है और हम घर के अंदर भाग आते हैं। भोजन कक्ष में हम सभी एक दूसरे के करीब गोलाकार में बैठते हैं। सभी खांस रहे हैं। अम्मी, वो क्या था? मैंने पूछा। अम्मी मुझे गले से लगा लेती है। बाहर लोग लड़ रहे हैं मेरी बच्ची। वो मेरी आंखें पोंछती है। मुझे एहसास होता है कि मेरी आंखों से पानी आ रहा है, उनकी आंखों से भी।
जब भी ऐसा हो तो तुम अपना रुमाल अपनी नाक और मुंह पर रख लिया करो, ठीक है? मैं अपना सिर उनके और करीब कर लेती हूँ। मैं थकी हुई हूँ और डरी हुई भी, पर सभी डरे हुए हैं। मुझे नानी के वो शब्द याद आते हैं जो उन्होंने cycle सिखाते हुए पहले दिन कहे थे। मुझे बहादुर बनना है। ग्यारहवा दिन। अगली सुबह अब्बू मुझे जगाते हैं। उठ जाओ आलसी बच्ची, आज मैं तुम्हें सिखाऊंगा। क्या ऐसे समय में cycle चलाना सुरक्षित है? मैंने पूछा। मैं वादा करता हूं कि अगर कुछ भी होता है तो मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा, ठीक है? मैंने अभी सुना है कि Wasim कुछ ही दिनों में वापस लौट रहा है। क्या तुम रेस के लिए तैयार नहीं होना चाहती? मैं अब्बू के सामने cycle चलाती हूँ, ठीक उसी तरह जैसे दादू, नानी और अम्मी ने मुझे सिखाई है। मैं cycle मोड़ना सीखती हूँ और cycle चलाते हुए आठ की संख्या बनाती हूँ बिना अपने पाँव जमीन पर रखे। जैसे ही मैं अकेले cycle चलाते हुए ऊबने लगती हूँ, Wasim घर वापस लौट आता है। चलो शुक्र है। अब्बू मुझे बताते हैं कि सेना ने कुछ घंटों के लिए curfew हटा दिया है और Wasim की अम्मी श्रीनगर वापस आ गई है। Wasim हमारे घर आता है और साथ में टोकरी भरकर लाता है खूब सारा चोचीवोर जो उसके अब्बू की तरफ से है। मैं उसे वही आड़ू देती हूँ जिस पर मैं Mission Cycle के दौरान ध्यान लगा रही थी। मैं उसे सुरक्षित देखकर बहुत खुश हूँ। जाओ अपनी cycle ले आओ Wasim, मैं कहती हूँ। Wasim उदास दिख रहा है। मैंने उसे गली में छोड़ दिया था और मेरी cycle लड़ाई के दौरान टेढ़ी मेढ़ी हो गई। ओह बेचारा Wasim, अब हमारा Mission Cycle कैसे पूरा होगा? रुको, मेरे पास एक रास्ता है। Mission Cycle आखिरी दिन मैं Wasim को डबल सीट ले रही हूँ। तो बच्चों, कैसी लगी ये प्यारी सी कहानी अपने kashmir के वादियों की? कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।